हेलो फ्रेंड्स, Inventor King में आपका स्वागत है। आज के इन्वेंशन के लिए हमें कुछ मिंट्स की जरूरत होगी जो अभी खाए टेक्विटोस की प्याज वाली बदबूदार सांस को हटाने का काम करेगी। बॉक्स कटर की मदद से टिक टैक कंटेनर को खोल लें। चिंता ना करें, मैं सारी मिंट्स को नहीं खाऊंगा, मैं उन्हें साइड में उठाकर रख दूंगा क्योंकि हमें उसकी बाद में जरूरत पड़ेगी। अपने मुंह से बदबू हटाने के लिए वैसे मुझे इतनी सारी की जरूरत नहीं है। ये बताना नहीं भूलूंगा कि अगर आप सभी खा लेंगे तो आपका पेट खराब हो सकता है। क्या किसी ने इसे आजमाया है? जैसा कि आप देख रहे हैं, हमें कुछ माचिस की तीलियों की भी जरूरत होगी। अच्छी बात यह है कि वो सस्ती होती हैं। मैं वीकेंड ट्रिप पर फॉरेस्ट गया था और मैंने $12 में 400 माचिस के बॉक्स खरीदे। ये अच्छा सौदा रहा। हमें कुछ कलरफुल कैंडल्स चाहिए होंगी जिन्हें आप अपने स्कूल की हैलोवीन डेकोरेशन से ले सकते हो। किसी को डिटेन करना कितना बुरा हो सकता है। कुछ मिनट पहले लिए गए कुछ मिनट्स को लें और उन्हें हैमर की मदद से ग्राइंड कर लें। फिर उन्हें दूसरी सामग्री के साथ मिला दें। एक बार इधर, एक बार इधर और एक बार उधर। जब ये ठीक से मिक्स हो जाए तो पेपर की मदद से इसे टिक टैक कंटेनर में डाल दें। जब कंटेनर पूरा भर जाए तब ढक्कन में किसी नुकीले टूल से छेद कर दें। इस छेद से हमारे स्मोकिंग डिवाइस का एक्टिवेशन सिस्टम डाला जाएगा, लेकिन पहले हमें इसको बनाना होगा और इसके लिए हमें सही साइज में स्ट्रॉ को काटना होगा। इसे और सख्त बनाने के लिए वुडन स्टिक का इस्तेमाल करें। इसे स्ट्रॉ में डालें और बाकी को कट करके अलग कर लें। कॉर्नर स्टोर से जाकर शॉर्ट विक ले आएं और उसे वुडन स्टिक के साइड में या बगल में डालें। अब स्ट्रॉ और विक के बीच में ग्लू लगाकर उन्हें फिक्स कर दें ताकि दोनों अपनी जगह पर बने रहें। एक और माचिस की तीली का सिर काट लें जिसे हम दूसरे एलिमेंट्स के अंदर प्रेस करेंगे या दबाएंगे। शायद आप इमेजिन कर सकते हैं कि विक के बगल में लगी माचिस की तीली कैसे काम करेगी, लेकिन पहले हमें इसे एक्टिवेट करना होगा और इसके लिए लाइटर का इस्तेमाल करना बहुत बोरिंग हो जाएगा, तो क्यों ना इसके लिए स्क्रैपर से एक रिंग एक्टिवेशन सिस्टम बनाएं। दिखाए जा रहे तरीके से इसे फोल्ड करने के बाद अपने ऑफिस की चाबियां ले आओ और उसमें से रिंग निकाल लो। उम्मीद करता हूं कि आप उसे नहीं खोएंगे। बेहतर होगा मैं इन्हें कहीं उठाकर सेफ्टी से रख दूं ताकि ये खोने से बच जाएं। रिंग पर स्क्रैपर को सिक्योर करने के लिए उसके ऊपर थोड़ा सा सुपर ग्लू लगा दें। स्क्रैपर जहां से खुलता है वहां जलाने वाली स्ट्रॉ डालें और जैसे छोटे बच्चों की पॉनीटेल्स बांधने के लिए इन छोटी रबर बैंड का इस्तेमाल किया जाता है, वैसे ही स्क्रैपर को बंद करते हुए इस रबर बैंड का प्रयोग करें ताकि विक पर इससे प्रेशर जनरेट हो जाए। इस तरह से बांधने पर यह बाहर नहीं निकल पाएगा और माचिस की तीली में आसानी से आग लग जाएगी। हमारे प्रोफेशनल निंजा स्मोक डिवाइस को कंप्लीट करने के लिए इस पूरे एक्टिवेशन सिस्टम को ढक्कन में बने होल के जरिए अंदर डालेंगे और उसे बंद कर देंगे। इस क्लिप में काफी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, जबकि सच तो यह है कि मुझे लगता है कि इसे इस्तेमाल करना बहुत आसान है। आप क्या कहते हैं, क्या मुझे बाहर जाकर इसे ट्राई करना चाहिए? इस घने धुएं की मदद से हम अपनी गर्लफ्रेंड के गुस्से से बचकर निकल सकते हैं और अपने दोस्तों को स्मोक सिग्नल भेजकर उन्हें कहाँ मिलना है ये उन्हें बता सकते हैं। हम इसे पूरी तरह से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सेल फोन अब आउट ऑफ फैशन हो चुके हैं, आजकल विंटेज ट्रेंड में है या फिर इस केस में निएंडरथल है।
उगा उगा, कल हमारी मीटिंग है या ऐसा ही कुछ। क्या मैं शर्त लगा सकता हूँ कि ये मजेदार होगा? ये इन्वेंशन उन सभी लवर्स के लिए है जो ओरल क्लीनिंग के लिए वो ढूंढ रहे हैं जिसकी उन्हें तलाश है। इसकी शुरुआत के लिए एक रिमोट कंट्रोल कार की जरूरत होगी। हमेशा की तरह ये छोटी मोटर बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब इस तरह का कुछ मेरे इन्वेंशन में शामिल होता है तो इसका मतलब है कि हमें इलेक्ट्रिकल सर्किट की भी जरूरत होगी। स्विच के अलावा हमें कुछ वायर और हमारी बैटरी के लिए फेमस स्नैप वायर्स की भी जरूरत होगी। सबसे पहले स्नैप के रेड वायर को स्विच पिन से कनेक्ट करने के लिए उसके कॉपर वायर को कई बार घुमाते हुए मोड़ कर जोड़ देंगे। ठीक ऐसा ही स्विच की दूसरी पिन से वायर को जोड़ने के लिए दोहराएं। कनेक्शन का छूट जाना बहुत ऑब्वियस सी बात है और लगातार इसे हमारे इस चैनल पर बार बार बताना काफी बोरिंग हो जाता है। तो बात करने का और एक दूसरे को जानने का ये अच्छा बहाना है, फर्स्ट डेट की तरह, मुझे पता है। अच्छा, अपने सबसे खराब रोमांटिक एक्सपीरियंस के बारे में बताइए। आपके छोटे से दिल को दुख पहुंचाने का सबसे बुरा तरीका क्या था? जब तक कि आप अपने पुराने जख्म खोलते हैं, चलिए इस इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम से बैटरी को कनेक्ट करते हैं और अपना रूटीन क्वालिटी टेस्ट करते हैं। अपने शहर के हार्डवेयर स्टोर से कुछ नट्स खरीद लें और अगर आप किसी छोटे टाउन में रहते हैं तो फिर आप उन्हें कुछ कुर्सियों से भी निकाल सकते हैं। थोड़े से हॉट ग्लू के साथ हम उनमें से एक नट को मोटर पिवट से जोड़ देंगे। देखो ये कैसे घूम रहा है, घूम रहा है और घूमता जा रहा है। मुझे अभी से चक्कर आने लगे हैं। लेकिन यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको ये ऑब्जर्व करना है कि वाइब्रेशन मोटर को किस तरह से मूव करता है। ये inventions इसी के लिए है। बाथरूम से अपना टूथब्रश ले आए। मेरा पिंक क्यों है मत पूछो। टूथब्रश के बैक साइड पर उबलता हुआ सिलिकॉन लगाएं और तुरंत इससे वाइब्रेटिंग मोटर को जोड़ दें। बिल्कुल नीचे मोटर पर थोड़ा और ग्लू लगाएं ताकि ये लटक ना जाए। बहुत से लोगों ने कहा है कि उन्हें मेरा बैटरी को नीचे की तरफ लगाना पसंद नहीं है, क्योंकि अगर ये खत्म हो जाती है तो आप इसे बदल भी नहीं सकते। पीठ की खातिर हम इसे हॉट ग्लू से चिपकाएंगे, ना कि किसी क्रेजी ग्लू से। इसे उतार लेना आसान होगा। वेल जाने दो, बिना देरी किए मैं आपके सामने पेश करता हूं the automatic handle cleaner. यहाँ पहुंचो you evil काम चलाओ मशीन। जब मैं छोटा था तब हमेशा से यही खरीदना चाहता था, लेकिन मेरी मम्मी हमेशा कहती थी क्यों, क्या जरूरत है, ये नॉर्मल ब्रश जैसा ही तो होता है। मुझे लगता है अपनी कहानियां मुझे इस तरह से ही बताते रहना चाहिए। <laughs> ये काफी funny है। मेरे इस नए टूथब्रश के साथ मुझे अपने हाथों को हिलाना नहीं पड़ेगा और मेरे दांत मोती जैसे सफेद भी हो जाएंगे। ये अच्छा है क्योंकि 14 साल की उम्र में मैंने खुद से अपने दांतों से ब्रेसेस उतारे हैं। मेरे दांत जल्दी ही गंदे हो जाते हैं। मुझे लगता है उन्होंने मुझे बताया था कि ब्रेसेस के साथ मैंने अपने दांतों के नेचुरल एनामेल को भी उतार लिया था। मैं हार्ड चीजें ना खा पाने की वजह से फेडअप हो गया था। और आप उन्हें उसी तरह से वॉश कर सकते हैं जैसा आप अक्सर करते हैं। अगर आप ये अनुभव नहीं करना चाहते हैं कि आपकी बॉडी में वोल्टेज आने पर कैसा फील होगा तो इसकी बैटरी को गीला होने से बचाएं। अपने दांतों को ब्रश करना हमेशा याद रखें।
हमारा अगला इन्वेंशन 3 पेंसिल के इर्द गिर्द घूमता है जो आपको पिकासो या हो सकता है वैन गो बना देगा, या फिर वो आर्टिस्ट जिसे आप ज्यादा मानते हैं। एक पेंसिल को दूसरी पेंसिल के ऊपर क्रिस क्रॉस करके रखें और उनके चारों ओर जल्दी से रबर बैंड को घुमा घुमा कर लपेटते हुए उन्हें कस लें। बहुत सावधानी से करते हुए उन्हें ज्यादा कसे नहीं, नहीं तो ये टूट भी सकती है। ऐसा ही बाकी बची पेंसिल को इसके ऑपोजिट साइड लगाते हुए दोहराएं। मुझे हमेशा से ड्रॉ करना पसंद था। मैंने ट्रेसिंग ड्रॉइंग से इसकी शुरुआत की थी, फिर मैं कॉपी करने लगा और अब मुझे लगता है कि मैं अच्छे लेवल पर आ गया हूँ। लेकिन सब कुछ आसान हो जाता अगर तब मेरे पास ये इन्वेंशन होता। और अब हम इस इन्वेंशन के साथ तैयार हैं। जल्दी हो गया है ना? मुझे लगता है इसमें 30 सेकंड्स लगे हैं। ये शायद गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हो सकता है। इसे टेस्ट करने के लिए आइए इस क्यूट से बिल्ली के बच्चे का इस्तेमाल करें। इस इन्वेंशन की मदद से आप अपने होमवर्क, आर्ट क्लास या सिर्फ मजे के लिए कुछ भी ट्रेस कर सकते हैं। आपको बस कुछ टिप्स को ध्यान रखना होगा। एक पेंसिल इमेज की आउटलाइन और दूसरी पेंसिल शीट पर उसे ट्रेस करने के लिए होनी चाहिए। बहुत आसान है, है ना? अब आपकी नोटबुक के कवर खूबसूरत हो जाएंगे। हमारे आज के लास्ट इन्वेंशन के लिए हमें बहुत सारे मिंट्स की जरूरत पड़ेगी, जितना आपका वॉलेट अलाउ करेगा। मैंने बहुत सारे खरीदे थे क्योंकि मैंने सोचा था कि मैं इस वीक में प्योर रमेन खाऊंगा। क्या कोई मुझे अपने घर पर खाने के लिए इनवाइट करना चाहता है? इमेजिन इन 3000 mentos के साथ क्या होने वाला है। चेरनोबिल से इसकी तुलना भी नहीं कर सकते। एक बार जब हमारे पास ये कैंडीज काफी मात्रा में आ जाए तब इसकी शुरुआत हम कंपास जितना बड़ा हो सके उतना बड़ा एक सर्कल ड्रॉ करके करेंगे। वैसे क्या आपने ये नोट किया कि इस एडिटिंग टेक्निक की वजह से ये वीडियो कितना कूल लग रहा है? अगर मुझे ठीक से याद है तो इस टेक्निक को पिक्सलेशन कहते हैं और ये मोशन स्टॉप करने का एक वेरिएंट है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ये एक फन फैक्ट था। अब आपको सर्कल के अंदर mentos का एक पिरामिड बनाना होगा, जैसे इजिप्ट के लोगों ने अपने पिरामिड्स को बनाया। बस उन लोगों ने पत्थरों को उठाया था। जब हमारा माउंट विसुवियस तैयार हो जाएगा तब इस experiment का 70% हिस्सा पूरा मान लीजिए। जब तक अब एक पानी की बोतल लीजिए और उसके ऊपरी हिस्से को कैंची से काट लीजिए। जिस पार्ट को अभी काटा है उसे ढक्कन को अलग कर दीजिए और बोतल के टॉप पार्ट को उसके बॉटम पार्ट में डाल दीजिए। इसके बाद बाकी बची दिखाई दे रही प्लास्टिक को काट दीजिए और फिर इसे टेप से कवर करते हुए अपने फनल होममेड को तैयार कर लीजिए। क्या आप एक्शन के लिए तैयार हैं? कुछ और mentos फनल के अंदर डालें और फिर ये शो के लिए तैयार है। मैंने वो वीडियोस देखे हैं जहां पूल्स को मिंट से पूरा भर दिया जाता है। ये बहुत गंदगी फैलाते हैं, लेकिन फिर भी ऐसा करूंगा। मुझे बस एक पूल की जरूरत है। क्या मुझे कोई अपना पूल उधार देना चाहेगा? जब हमारे पास बोतल के अंदर कुछ mentos आ जाएंगे तब उसे वोल्केनो के मुंह की तरफ रख देंगे और बेहद सावधानी से coca cola की बोतल इसके अंदर पलट देंगे। इसे इसमें डाले हुए अभी 2 सेकंड्स भी नहीं हुए थे कि ये स्पेस तक पहुंच गया। ऐसा लग रहा है जैसे बारिश हो रही है। अगर बारिश की बूंदें coca cola की होती, ओह क्या बारिश होती। कंटेनर भी गिरा पड़ा मिला। जहां मैं खड़ा हूं वहां से लगभग 8 मीटर पर। आइए अब इसे हर एंगल से देखते हैं ताकि आप ये देख पाएं कि आखिर क्यों मैं coca cola डालते ही भाग निकला था। इतने फोर्स से ये कैसे इतना ऊपर उड़ जाता है? क्या कोई केमिस्ट है जो मुझे इस बारे में एक्सप्लेन कर सकता है? चलिए इसे थोड़ा जूम करके देखते हैं ताकि इसे और अच्छे से अप्रिशिएट किया जा सके। इस समय mentos जो माउंटेन की तरह खड़ा था उसके भी टुकड़े हो गए हैं। क्या कोई देख पा रहा है कि कंटेनर किधर है?
बेचारा मेरा experiment. चलिए देखते हैं ये कैसा निकला। यहाँ हर तरफ mentos फैली हुई है, जमीन पर, टेबल पर, टुकड़े जो कभी हुआ करते थे। उफ, ये चिपचिपा है। वैसे ये इसी तरह होना था, फिर भी मैंने अंदाजा लगाया था कि इसका एंड ऐसे ही होगा। मुझे उम्मीद है कि आपने भी इसे उतना ही एंजॉय किया होगा जितना मैंने किया है, लिटिल ग्रास हॉपर्स। तो ये थे हमारे आज के इन्वेंशन। अगर आप और ज़्यादा अमेजिंग और सिंपल इन्वेंशन बनाना सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को आकर ज़रूर देखें। साथ ही यहाँ दो शानदार इन्वेंशन के लिंक्स भी दिए गए हैं और यहाँ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएं। मुझे इस tutorial में ज्वाइन करने के लिए thank you very much. फिर मिलते हैं।